लॉकडाउन के बीच नालंदा से दिक दिल दहला देने वादी खबर सामने आई है जहां आकसी विवात में 11 साल के बच्चे को अगवा कर ब्लेट से काट कर उसकी निर्मम हत्या कर दी गई है बताया जा रहा है कि परबलपुर के अस्तु पुर्णेवासी अरजे कुमार की पुत्र अंकित कुमार को गाओं के ही लोगों ने पहले अगवा किया और फिर थरथरी थाना इलाके में रिजाकर उसकी निर्मम हत्या कर दी पुलिस को सूचना दिये जाने के बाद छानबीन शुरू कर दी गई जिसके बाद बच्चे के शव को बरामत कर लिया गया शव बरामत होने के बाद पुलिस ने सक्रेता दिखाते हुए तीन लोगों को इस बच्चे की हत्या के आरोप में गिरफतार कर लिया है लेकिन इस तरहा से बच्चे को बे रहमी से ब्लेड से काट कर उसे मौत की घार उतार देना निर्ममता के साथ साथ एक बिमार मानसिक्ता को भी दर्शाता है भारत फोकस